ह wanting, थोज्टो, मैं हूँ राम और मेरे चैनल आरेस डिजाइनर वीडिउ तो में आपका स्ववागत है दोस्तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको पता इने कि सलाई कितने तरीके के होती है सलाई कितने तरीके के होती है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा यदए कोई भी एक सीरी स्लाई हो यह ओगे डोख्तो बिलकूल सीधी सिलाई ठीक है अब इसी के साथ जो सिलाई मारते हैं जैसे हम लोग कहते हैं एक पयर की सिलाई एक पर की सिलाई क्या होती है बिलकूल इसी के साथ आती है जो इतने gap पे होती है, बिल्गूल बराबर इतने gap पे होती है, उसे हम एक पेर के सलाई कहते हैं, और टीसी सलाई होती है, एक सलाई होती है, लज के सलाई देखिए ये बिल्कुल किनारे पे सिलाई है इसे हम कहेंगे लपके सिलाई और एक सिलाई होती है इसको कहते है जिग जग सिलाई आपको कपड़ा लगाना है और कपड़े के साथ कपड़े को हलका है यहां से एक तरफ से यसे इते करते जाना है तो यह बीच में जिग जग सिलाई आज गी तो तीन चाज तरह की सिलाई होती है इस देख लिए और फिर हम मारेंगे मालनी जे एक पैर की सलाए मालनी है ये किये सलाए होती है किनारे पे लगा के एक पैर की सलाए मार दी इसे भी एक पैर की कहते है और मोरी बनाने के लिए मोरी बनाने के लिए हम सलाए मारते है इतने इतने गेप पे सीधी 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 शिलाई मार लो और डिजएँ बनाना है तो एक जिग जाक सुलाई मार लो assim एंसे करके चुमाते जाना है इसे कहते है जिग जाक सिलाई cake यह देगी है तो मैंने बड़े बड़े लगाएं अगर जल्दे लिगुमाऊगे तो बहुत ही अलकी अलकी जिक जग बन जाएगी वो भी बहुत अच्छी होती है तो आपने देखा कई तरीकी की सिलाईया होती है ओके फ्रेंस मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई